Hello guys, आज हम बात करने वाले हैं Adani Power के बारे में। Adani Power की बात करें तो आज के दिन 20% की अपर सर्किट लगा दी है इस कंपनी के शेयर ने। और ये जो यहाँ पर से इतना ज़्यादा तीन दिन की बात करें, पिछले तीन दिन में इस कंपनी ने 45% का रिटर्न दिया है। तो ये इतना ज़्यादा क्यों भाग रहा है उसके बारे में आप लोगों को इस वीडियो में बात करने वाला है। और उसके साथ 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 ही साथ आप लोगों को टाटा पावर के बारे में भी बात करने वाला है। तो ये दोनों के दोनों शेयर के बारे में आप लोगों को आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। मेन टॉपिक रहने वाला है Adani Power, ठीक है। तो यहाँ पर से क्या न्यूज़ निकल के आ रही है जिसकी वजह से ये जो पावर सेक्टर है वो यहाँ पर से भागता हुआ देखने को मिल रहा है, उसके बारे में आज के इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले न्यूज़ देख लेते हैं क्या न्यूज़ है जिसकी वजह से ये सेक्टर है पूरा पूरा भागते हुए नज़र आ रहा है। और उसके साथ साथ कौन कौन से जो स्टॉक है, कौन कौन से स्टॉक है जिसके अंदर आज के दिन तेज़ी देखने को मिली है जो पावर सेक्टर या एनर्जी सेक्टर के अंदर काम करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर से देख लेते हैं कंपनी का यहाँ पर से सबसे पहला शेयर जिसका नाम है Adani Power. तो यहाँ पर से सबसे पहले आ जाता है बीएसई इंडेक्स की बात करें तो आप लोगों को पिछले 10 साल के अंदर बात करें, पिछले 10 साल के यहाँ पर से अदानी पावर ने यहाँ पर हाई लगा दिया है अराउंड 45% और लास्ट थ्री सीज़न के अंदर, मतलब लास्ट थ्री डेज़ के अंदर आप लोगों को ये 45% का हाई देखने को मिल गया है बस तीन दिन के अंदर। तो ये चीज़ याद रखना, तीन दिन में 45% का रिटर्न दे दिया Adani Power ने। तो यहाँ पर आप लोग नीचे की तरफ चलते हैं, नीचे की तरफ आप लोग देखते हो तो यहाँ पर क्या बताया गया है, touching a new touching a new high for the third strength season. तो यहाँ पर क्या बताया गया है कि जो तीसरा दिन है यहाँ पर से न्यू हाई देखने को मिल गया है Adani Power के अंदर। तो मतलब यहाँ पर से अभी इस कंपनी ने 52 वीक हाई न्यू लगा दिया है और यहाँ पर आने वाले समय में ऊपर जाने की भी बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ है इस कंपनी के शेयर के अंदर। अभी यहाँ पर हम बात करेंगे कौन कौन से आ, सेक्टर है, वो यहाँ पर मेन है पावर जनरेशन सेक्टर है एंड डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर है, उसके उसकी जो कंपनियाँ हैं उसके अंदर शेयर की प्राइस में ही अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली है। तो यहाँ पर आप लोग देखो J S W J S W energy, N T P C, उसके बाद है रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर, उसके बाद है अदा पावर ग्रिड कॉरपोरेशन, उसके बाद Tata power and Torrent power. तो ये सारे के सारे शेयर्स के अंदर हैवीली यहाँ पर से वॉल्यूम बढ़ते हुए नज़र आ रहा है। तो ये पावर इंडेक्स है पूरा पूरा बीएसई का पावर इंडेक्स, वो पिछले 10 साल का सबसे हाईएस्ट लेवल के ऊपर आ चुका है। तो मतलब आप लोग सोच सकते हो कि आने वाले समय में और भी ज़्यादा तेज़ी होने के पूरी चांसेस है। अभी हम बात कर लेते हैं नीचे की तरफ, यहाँ पर से और भी ज़्यादा न्यूज़ और बहुत सारी चीज़ें बताई गई है। यहाँ पर आप लोग नीचे की तरफ चलता है तो देखो यहाँ पर एक और चीज़ बताई गई है। तो यहाँ पर क्या बोला है, आ, जो मिनिस्ट्री ऑफ पावर है उन्होंने रिलीज़ किया है discussion paper discussion paper release किया है। और उन्होंने इसके अंदर क्या है लिखा हुआ है, one nation one grid and one nation one sorry one nation one grid one frequency one price. तो यहाँ पर से क्या बताया जा रहा है कि जो आ, जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन है या पावर जो कंजप्शन है पूरे इंडिया के अंदर अभी सेम रहने वाला है, या आप लोग बोल सकते हो एक ही प्राइस के ऊपर देखने को मिलने वाला है। मतलब आप लोगों को अभी इंडिया के अंदर अभी अभी हमें आ, दो रुपये दो दो रुपीस पर यूनिट पे करने पड़ता है। तो अभी यहाँ पर से इंडिया के अंदर सारे के सारे स्टेट्स के अंदर दो रुपीस पर यूनिट ही पे करना पड़ेगा, ऐसा कुछ यहाँ पर से बताया जा रहा है मिनिस्ट्री ऑफ पावर के द्वारा। और उसके साथ साथ नीचे की तरफ चलता है, यहाँ पर से एक और चीज़ बताई गई है। देखो यहाँ पर नीचे की तरफ, ओके तो ये रहा, ये एक आ, देखो आप लोग देख सकते हो power generation distribution during May 21 uh, which soared 8% on year on year। तो यहाँ पर से क्या बताया जा रहा है कि जो एक दो लॉकडाउन हुआ था, लॉकडाउन की वजह से यहाँ पर से सारे लोग, लॉकडाउन 2020 की बात चल रही है, मई 2020 की, ठीक है, तो वहाँ पर सारे लोग यहाँ पर से इंडिया के आ, अंदर, मतलब यहाँ पर घर के अंदर ही बैठे थे। सारे लोग क्या कर रहे थे, पावर कंजप्शन कर रहे थे। तो यहाँ पर से जो पावर कंजप्शन था, चलो तो उसके अंदर थोड़ा बढ़ोतरी होने का यहाँ पर से अनुमान था। तो उसके अंदर क्या हुआ, जो पावर कंजप्शन है वो यहाँ पर से इतना ज़्यादा नहीं बढ़ा है। आप लोग देखोगे तो फोर परसेंट लो था पिछले दो साल की बात करें तो। तो यहाँ पर से क्या हुआ, जो यहाँ पर से जो बड़े बड़ी मिल्स होती है, बड़े बड़े कारखाने होते हैं और बड़े बड़े जो फैक्ट्रियाँ होती है, फैक्ट्री होती है, उसके अंदर जो पावर का कंजप्शन ना बहुत ज़्यादा होता है जो नॉर्मल घर के मुकाबले, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे तो घर और सॉरी मिल्स और फैक्ट्रियाँ और कारखाने सारे बंद हो गए, तो जो पावर का कंजप्शन है ना वो लो मतलब कम हो गया। तो जिसकी वजह से क्या हुआ, जो पावर है वो यहाँ पर से सस्ते दानों दामों दा, दामों में कंपनियों को बेचना पड़ा, या आप लोग बोल सकते हो सस्ते दामों दा, दामों में कंपनियों को यहाँ पर से लो कंपटीशन की वजह से यहाँ पर से बेचना पड़ा, ठीक है। तो अभी क्या बताया जा रहा है कि जो फिर से लॉकडाउन यहाँ पर से हट रहे हैं सारी जगह पर से, अभी फिर से हमारी जो इकोनॉमी है फिर से स्टार्ट हो रही है, पावर का जो कंजप्शन है वो बढ़े बढ़ेगा आने वाले समय में। तो इसी की वजह से बताया जा रहा है कि आने वाले टाइम में आप लोगों को जो पावर का कंजप्शन बढ़ेगा तो इसका जो प्रॉफिट है जो भी पावर कंपनियाँ हैं उन लोगों को मिलेगा, ठीक है। तो सिंपल सी चीज़ है, इसी की वजह से इन शेयरों के अंदर अभी आप लोगों को तेज़ी देखने को मिली है। और सबसे आप लोगों को पहले से ही पता होगा कि जो बाज़ार है ना, सबसे पहले रिज़ल्ट आने से पहले ही रिएक्ट कर देता है कि इसका जो रिज़ल्ट है वो कैसा आएगा। मतलब एग्जाम्पल के रूप में कि रिज़ल्ट आने से पहले मतलब जो इलेक्ट्रिसिटी खर्च, ज़्यादा खर्च होने से पहले ही यहाँ पर से बाज़ार ने एजम्पशन कर लिया है कि यहाँ पर से आने वाले समय में बिजली यहाँ पर से ये का कंजप्शन बढ़ने वाला है। इसी वजह से यहाँ पर से आने वाले समय में पावर डिस्ट्रीब्यूशन एंड कंजप्शन की मतलब मांग बढ़ेगी, ठीक है। तो इसी की वजह से इन शेयरों के अंदर तेज़ी देखने को मिल रही है। तो डायरेक्टली किन किन कंपनियों को फ़ायदा होगा, एक तो एनटीपीसी को होगा, ये गवर्नमेंट कंपनी है, पावर प्रोड्यूस करती है ये कंपनी हाइड्रोजन और वो सारी चीज़ों से, तो ये इस कंपनी को यहाँ पर से फ़ायदा हो सकता है। उसके बाद यहाँ पर से टोरेंट पावर, ये भी एक company power production and distribution का काम कर रही है, तो यहाँ पर भी इस कंपनी को, टोरेंट पावर को भी आप लोगों को मुनाफा देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर आप लोग देखोगे स्टार्टिंग में ये न्यूज़ आने के बाद इस कंपनी के अंदर फाइव परसेंट की तेज़ी देखने को मिली, उसके बाद थोड़ी थोड़ी करके गिरावट देखने को मिली, पर यहाँ पर से फाइव परसेंट की तेज़ी एक ही बारी में, तो ये भी बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देखोगे तो टाटा पावर कंपनी है, तो टाटा पावर के ऊपर भी आप लोगों की नज़र रहनी चाहिए, क्योंकि इस कंपनी ने भी यहाँ पर आप लोग देखोगे तो thirty three point six percent की तेज़ी दिखाई थी। और यहाँ पर से टॉप टू बॉटम की बात करें तो उसके अंदर भी कंपनी के शेयर्स ने यहाँ पर आप लोग देखोगे तो अच्छी खासी, मतलब आप लोगों को मैं दिखाता हूँ, रुको, ओके, तो इतना ज़्यादा मतलब three point eight four percent के आसपास की तेज़ी दिखाई थी। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फोर परसेंट की तेज़ी टाटा पावर के अंदर भी थी। और Adani Power की बात करें तो आज के दिन बीस परसेंट का यहाँ पर से अपर सर्किट लगा दिया है इस कंपनी ने। तो यहाँ पर आप लोगों को Adani Power ने तो, तो कुछ ज़्यादा ही रिएक्शन कर दिया है, पर एक्चुअल में आप लोगों को सारा का सारा पावर सेगमेंट, एनर्जी सेगमेंट है वो भागते हुए देखने को मिल रहा है। इसी की वजह से बस यहाँ पर से जो पावर कंजप्शन या पावर की जो डिमांड है वो बढ़ने वाली है, उसका अभी से बाज़ार रिएक्शन दे रहा है, बस और कोई कारण नहीं है, यही कारण है, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलता नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.